आज हम बनाएंगे ये मीठी मीठी सेवई। जैसा कि आप सबको पता ही होगा कि करवाचौथ में बस कुछ ही दिन बाकी हैं और करवाचौथ में बहुत सारी औरतें सरगी के टाइम पे सेवई खाती हैं, तो मैंने सोचा क्यों ना सेवई की रेसिपी को ही शेयर कर दिया जाए। इसीलिए मैं आप लोग को ये बहुत ही टेस्टी सी यमी यमी मीठी मीठी सेवई बनाना सिखाऊंगी। ये सेवई बनाना बहुत ही आसान है, बस 15 से 20 मिनट में इसे आप आराम से बना सकते हैं। तो फिर चलिए जल्दी से इस सेवई को बनाने की रेसिपी को देखते हैं। सेवई बनाने के लिए सबसे पहले हम ड्राई फ्रूट को रोस्ट करेंगे। उसके लिए हम क्या करेंगे, एक कढ़ाई में एक बड़ा चम्मच घी को लेंगे और घी को गर्म करने के बाद जो भी ड्राई फ्रूट आपको पसंद हो वो डाल के उसे रोस्ट कर लीजिए। ये देखिए मैंने ड्राई फ्रूट्स को रोस्ट कर लिया है। अब हम फिर से उसी कढ़ाई में एक बड़ा चम्मच घी को लेंगे और जब घी गर्म हो जाए तो इस तरीके से सेवई को हमें रोस्ट करना है। ये सेवई आपको मार्केट में किसी भी ग्रॉसरी शॉप पे आराम से मिल जाएंगी। आप चाहें तो पतली सेवई भी ले सकते हैं, मैंने यहाँ पे थोड़ी सी मोटी सेवई ली है। गैस की दूसरी साइड तब तक हम दूध को उबलने के लिए रख देंगे। अब हम जो सेवई रोस्ट कर रहे थे उसको देखिए लो टू मीडियम फ्लेम पे इसका कलर चेंज होने लग गया है। सेवई को हमने पाँच मिनट तक रोस्ट किया है और ये देखिए इसका कलर थोड़ा-थोड़ा सा डार्क हो गया है। बस अब इसी समय हम क्या करेंगे, हमने जो दूध उबाला है उसे इसमें ऐड कर देंगे। अगर आप मिल्क को बिना बॉयल किए डालेंगे तो वो फट जाएगा। इस तरीके से मिल्क को ऐड करने के बाद हम इसे कर देंगे मिक्स और थोड़ी देर तक एक उबाल आने तक ऐसे ही गैस पे पकने देंगे। थोड़े-थोड़े टाइम के बाद हम इसे इसी तरीके से चलाते रहेंगे। फिर हम इसमें डालेंगे एक चम्मच इलायची पाउडर। इलायची पाउडर से बहुत अच्छा फ्लेवर आता है। इलायची पाउडर डालने के बाद हमने जो ड्राई फ्रूट्स रोस्ट किए थे उसे भी इसमें ऐड कर देंगे। सेवई और मिल्क को पाँच मिनट तक इसी तरीके से पकने देंगे। पाँच मिनट के बाद आप देखेंगे कि इस तरीके से सेवई फूल जाएगी और गाढ़ी हो जाएगी। इसी समय हम चीनी को ऐड करेंगे। यहाँ हमने आधी कटोरी चीनी को ऐड किया है। आप अपने स्वाद के अनुसार चीनी ऐड कर सकते हैं। फिर कर देंगे इन सभी चीज़ों को मिक्स और दो मिनट पकने देंगे। दो मिनट पकाने के बाद हमारी सेवई खाने के लिए रेडी है। फिर कर देंगे गैस को ऑफ और इसे एक सर्विंग बाउल में ट्रांसफ़र कर लेंगे। अब करवाचौथ की सरगी हो या फिर कोई और ओकेज़न, आराम से ये फटाफट बनने वाली सेवई बनाइए और सबको खिलाइए। उम्मीद है आपको आज की रेसिपी अच्छी लगी होगी। मिलते हैं इसी तरीके से एक नए इंटरेस्टिंग टेस्टी रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।